दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते बिना किसी देरी के सबसे पहले बात कर लेते हैं इन्फोसिस के बारे में, जहां पर आज के दिन अगर आप देखेंगे तो सात रुपये की तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। यानी कि अगर परसेंटेज के तौर पर देखें तो सिर्फ पॉइंट फोर परसेंट की तेज़ी हमें इन्फोसिस के अंदर आज के दिन देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते हैं इन्फोसिस को लेकर क्या बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। सबसे पहले न्यूज़ की बात करें तो आज के दिन मेहुल कोठारी की तरफ से इन्फोसिस को लेकर सेल की रेटिंग दी गई है और इन्फोसिस को बेचकर रेडिंगटन के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की सलाह यहां पर दी गई है। बात करें कि इसके पीछे का रीजन क्या दिया गया है तो आप देख सकते हैं, previously the stock Infosys found resistance near 1620 level and look a dip word towards rupees 1350 marks. Currently the stock is again trending near rupees 1600 mark and there is reversal candlestick pattern. तो यहाँ पर जो टारगेट प्राइस है वो प-, पंद्रह सौ चालीस रुपये देखिए दिए गए हैं और स्टॉप लॉस सोलह सौ तीस रुपये के दिए गए हैं। यानी कि आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर जो टारगेट प्राइस है उसे यहाँ पर कट किया गया है। यहाँ पर बाय की रेटिंग किसमें दी गई है, रेडिंगटन के अंदर यहाँ पर बाय की रेटिंग दी गई है, जिसमें 160 के अराउंड आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। 178 के टारगेट यहाँ पर दिए गए हैं और 154 रुपीज़ का आप स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंटेन करते हुए चल सकते हैं। इन्फोसिस के को फाउंडर क्रिस गोपाल कृष्ण की, की तरफ से भी एक बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है। IT industry near term के अंदर ही 2 लाख लोगों को यहाँ पर जॉब ऑफर करने वाली है, हायर करने वाली है। तो काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट आज के दिन इन्फोसिस की तरफ से ही हमें देखने को मिल रही है। साथ ही साथ एक और न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आई है, आप देख सकते हैं Infosys Intel win Karnataka IT Ratna awards at Bengaluru. तो आज के दिन जो बेंगलुरु के अंदर टेक समिट 2022 था उसमें इन्फोसिस और इंटेल को कर्नाटका IT Ratna award से यहाँ पर नवाजा गया है। तो डेफिनेटली ये भी कंपनी के लिए काफ़ी बड़ा अचीवमेंट है, उससे इन्फोसिस के अंदर काफ़ी अच्छे मूवमेंट हमें देखने को मिल सकते हैं। अब बात करें इन्फोसिस को लेकर नेक्स्ट क्या बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है तो इनसाइडर ट्रेडिंग का केस यहां पर देखने को मिल रहा है। जी हां दोस्तों, इन्फोसिस के अंदर इनसाइडर की तरफ से माल बेचा गया है और बात करें कितने परसेंट स्टेक यहां पर बेचा गया है तो 2.9% स्टेक यहां पर सोल्ड आउट किया गया है। इसकी वैल्यू की बात करें तो लगभग 37 मिलियन रुपीस यहां पर उसकी वैल्यू बनती है। ठीक है, ये तो बात हो गई इन्फोसिस की। अब बात कर लेते हैं टाटा मोटर्स के बारे में। टाटा मोटर्स के अंदर आज के दिन हमें कोई बड़े मूवमेंट देखने को नहीं मिले, लेकिन टाटा मोटर्स को लेकर आज के दिन एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं inflows in Tata Motors stock में surge as it replace Doctor Reddy in Sensex. तो सेंसेक्स के अंदर डॉक्टर रेड्डी को रिप्लेस करके टाटा मोटर्स वहां पर जगह लेने, लेने वाला है, जिस कारण से टाटा मोटर्स के अंदर जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो काफ़ी तेज़ी से आना स्टार्ट हो जाएगा, जिसके कारण टाटा मोटर्स के अंदर आपको काफ़ी अच्छे मूवमेंट मंडे के दिन इस शेयर्स के अंदर देखने को मिल सकते हैं। वहीं बात करें कि इस शेयर्स ने आज के दिन फोर इस टू वन के रेशो का बोनस अनाउंस किया है, तो कंपनी का नाम है रामा स्टील ट्यूब्स लिमिटेड। आज के दिन कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग थी, जिसमें आप देख सकते हैं कंपनी ने फोर इस टू वन के रेशो का बोनस अनाउंस किया है। तो यदि आपने रामा स्टील ट्यूब्स लिमिटेड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर भी आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं।